टीम इंडिया के पूर्व कप्तान और पूर्व BCCI अध्याक श्तौरफ गांगली ने टीम इंडिया पर दिया बड़ा बयान ICC टूनमेंट्स में टीम इंडिया के खेलने के तरीके पर बोलते हुए दादा ने कहा कि टीम इंडिया को खुल कर खेलना चाहिए उनकी बल्लेबाजी में बहुत गहराई है और आपको एग्रेसिव क्रिकेट खेलने की जरुवत है तब ही आप ICC टूनमेंट्स जी सकते हैं पूर बॉस टूलाई कप्तान एरॉन फिंच ने IPL में लखनो सुपर जाइंट्स को लिकर की बड़ी भविश्यवानी फिंच ने कहा कि मुझे नहीं लगता है कि LSG अपने पिछले साल के प्रजेशन को दोरा पाएगी मुझे उनकी टीम में कमी लगती है और वो ये है कि उनके पास एक भी अच्छा डेथ बॉलर नहीं है आपको बता दे अपने पहले ही सीजन में LSG ने शांदार प्रजेशन करते हुए प्ले आफ में बनाई थी जगा टीम इडिया के पूर कप्तान महिंदर सिंग दोनी के चाहने वाले तो पूरे देश में हैं और अगर बात की जाए चिन्ने ही की तो यहां दिवाने पन की सारी हदे पार हो जाती है ऐसा ही कुछ चिन्ने सुपर किंग्स के प्रेक्टिस सेशन में देखने को मिला जहां सिर्फ धोनी को खेलते देखने के लिए हाजारों लोगों की बीड जमा हो गई आपको बता दे चिन्ने सुपर किंग्स अपना पहला मुकाबला गुजरात के खिलाफ 31 मार्च को खेलेगी आईपेल 2023 की शुरुआत से पहले बीसी सी लगातार एक्शन में इस बर श्रिलंकाई खिलाडियों पर बड़ा फैसला लेते हुए बीसी सी लंकाई बोर्ड को और खिलाडियों को रहत दिये आपको बताते पहले खबर ऐसी आ रही थी कि आईपेल के शुरुआती मैच मिस्ट करने की वज़े से बीसी सी लंकाई बोर्ड और खिलाडियों पर कड़ा एक्शन ले सकता है आस्ट्रेलिया के हरफन मौला खिलाडी कैमरन ग्रीन मुंबा इंडियन्स के कैम के साथ जुड़ गए है कैमरन ग्रीन आईपेल इतियास में दूसरे सबसे महंगे खिलाडी है और अगर बात की जाए मुंबा इंडियन्स की तो अब तक इस टीम के सबसे महंगे खिलाडी है ग्रीन के साथ साथ कप्तान रोई शर्मा ने भी टीम के साथ प्रैक्टिस शुरू कर दी है टीम इडिया के खिलाडी केदार जादव को बड़ी रहा तब मिली जब उनके पिता उन्हें दुबारा मिल गए आपको बता दे कि केदार जादव के पिता लापता हो गए थे जिस बाख की जानकारी केदार जादव ने खुश शोशल मीडिया पर दी थी पुलिस ने तुरंत कारवाई करते हुए कुछ घंटों के अंदर ही केदार जादव के पिता को ढूंड लिया और परिवार को सौब दिया निजिलेंड शुलंका के बीच खेले जाने वाले वंडे सीरीज का दूसरा मैच बारिश की भेट चड़ गया बारिश की वज़े से पूरे मैच में एक भी गेन नहीं पेकी जा सकी आपको बता दे दौनों टीमों के बीच तीन मैचों की वंडे सीरीज खेली जा रही है जिसमें पहले मैच में कीवी टीम ने शांदार प्रोजेशन करते हुए 198 रोनों से मुकाबला अपने नाम कर लिया भारत की शीर्ष ग्रैंड मास्टर कॉनरू हमपी ने महिला ग्रैंड पी सीरीज के तीसरा टौनमेंट के पहले राउंड में किला ड्रॉव पहले राउंड में कॉनरू हमपी का मुकाबला हरीका द्रोडवल्ली से हुआ अब कॉनरू हमपी की नजरे अगले मुकाबले में अच्छा प्रोजेशन करने पर होंगी टूनमेंट कुछ विवादों के चलते एक दिन लेट से शुरू हुआ था स्टार फुटबॉलर खिलाडी केलिन एमबापे की कप्तानी में फ्रांस ने शांदार प्रोजेशन करते हुए यूरोपियन कॉलिफायस में आइलेंड को एक शुनने से दी मात मैच में एक मात्र गोल फ्रांस के बेंजमिन पारवर्ड ने दागा दूसरे मैच में स्वर्भिया ने मौन्टी निग्रों को दो शुनने से हराया मियामी उपन के अपने पहले मैच में शांदार खेल दिखाते हुए सिसिपास ने हासिल की जीत सिसिपास का सामना चिली के क्रिस्टिन गारिन से था सिसिपास ने मैच 6-3, 4-6, 6-4 से अपने नाम किया